कि नवस्कार में मीखा राजपूत आप देखेरें टैन्यूज समय में मोजू गेटर नुएड़ा के केंब्रीज स्कूल में यहां हम आपको बताते हैं कि यहां एंसेसी केंडिडेट के लिए किस्पेशल कैम का आयोजन हुआ है जो दस दिवस तक चलने वाला है अब मेरे साथ अब जूलने वाली है गलकोटिया यूनिवस्टी की बहुत होनार शात्रा जो एंसेसी की केंडिडेट्स है जोती विस्ट आपको बता दे कि वह गलकोटिया यूनिवस्टी में बीटेक की शात्रा भी है ठर्ड इयर में वो पढ़ती आई है जानते हैं उनके ए अब है जानते हैं अबसरों में ने हमें पर आपको इंड़स सब्याजश्ता आपने बीटेट्लिक पड्राबस समया जाए जाननाम संबद आपने यूनिवस्ट में वन्हां आंपने पड्राइट्स है अनुभाव आपको इंड़ने मगें आपने थिए बीटेर शोच जाने that there were a lot of things which were which were like the world falling down but at the end it came out the best हम एक लर्णिंग की बात करते हैं तो एक शारिरिक और मांगसी प्रूप से कहां तक आपको ये एक स्ट्रॉंग लेवल आपका लेखे जारी है उसके बारे में क्या करना चाहिए तो सबके दिमाब में सबसे पहले शारिरिक आता होगा कि शारिरिक तौर से हम मजबूत होते हैं पर मेरा जो परस्टनल एक्सपीरियंस है यहां पर कि एंसी सी में अगर आप आप आडी सी एस क्या उसके बारे में आप जानती है कैसा आपका अनुबब रहां कि बताना चाहेएं दो आचीक क्ति उल्दीग की सबसें ज्यान निएकक करने का मौका मिलना उसके लिए शाएद सबसें बड़ी बात होती होगा आप जो गल्स आपको देख रही हैं क्या उनको मैसिस देना चाहेंगी कि एंसी से आप कितना कुछ सीखते हैं कितने आप अपनी लाइक में देश के लिए समाज के लिए आप उसको यूज कर सकते हैं क्या कहना चाहेंगी मुष्पी घर्स को मैं स्पेशली यह कहना चाहूंगी कि काफी घर्स हम जब कैम्स में जाते हैं तो महां सारी घर्स होती हैं अब वहां पर आपको आप जब समाज में निकल कर जाते हो इस कैम को करने के बाद और और अप कई ओके लिए मोटिवेशन होते हो तो डोंट लेट motivation go down you are the motivation and you are the social change that could that the world want so आप से ही शुरुवात है आप ही उसके बाद समाज है तो जैसा आपने बताया तो जैसा इन्होंने बताया मैं गल्गोटियाज उनिवर्सिटी में थर्ड ये बीटेक CAC AIML की छात्रा हूँ और गल्गोटियाज उनिवर्सिटी इस वन अफ प्रिस्टीजियस उनिवर्सिटीज इन ग्रेट अनोइडा उस पे मदलब युल्गेट अल्सॉर्ट आप एक्सपोजर्स देर सो वन अफ बेस्ट वन तो बी इन तन्यूस से बात करने के लिए आपका बहुत बहुत दन्यवाद थैंक्यू